हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GS crux में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी foundation stone रखी है Maharaja Suheldev मेमोरियल का और कुछ डेवलपमेंट वर्क का भी इनाग्रेशन इन्होंने किया है। चित्तौरा लेक को डेवलप किया जा रहा है बहराइच, जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है। यहाँ पे इस चित्तौड़ा लेक का डेवलपमेंट हो रहा है और Maharaja Suheldev राजभर की जो एक स्टैचू है उसको उसकी foundation stone रखी है। इसके बारे में जीएस प्रीलिम्स और जीएस पेपर फर्स्ट के मेडिवल इंडियन हिस्ट्री में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं। अब हम देखते हैं महाराजा सुहेलदेव राजभर के बारे में। ये श्रावस्ती उत्तर प्रदेश बहराइच डिस्ट्रिक्ट के साइड के जो है एक बहुत ही प्रोमिनेंट लीडर थे, यानी किंग थे, जो कि इलेवेंथ सेंचुरी में इन्होंने रूल किया था इस साइड पे। ये अपने वॉर में गुरिल्ला वॉरफेयर का यूज करते थे। गुरिल्ला वॉरफेयर यानी कि छिप कर और फिर अटैक करना। इस टेक्निक को जो है महाराजा शिवाजी ने भी यूज किया था। मराठा जो थे उन्होंने भी गुरिल्ला वॉरफेयर का काफ़ी इस्तेमाल किया था अपनी लड़ाइयों को जीतने के लिए। इन्होंने गुरिल्ला वारफेयर से मोहम्मद गजनी की बहुत बड़ी सेना को आसानी से हरा दिया था। सुहेलदेव जो थे इन्हें काफ़ी आघात पहुँचा पहुँचा था जब सोमनाथ टेम्पल को लूटा था। इन्वेडर जो था मोहम्मद गजनी ने जब इसे लूटा था तो इन्होंने कई कम्युनिटीज़ को मिलाकर, जैसे थारू, बंजारा और और भी सारे जो छोटे किंग्स थे उनको मिलाकर जो है इन्होंने मोहम्मद गजनी से लड़ने की आ, कसम खाई थी। इनकी आर्मी ने आ, गाजी सलार मसूद जो था, नेफ्यू था मोहम्मद गजनी का, उनसे लड़ा और बहराइच में ये वॉर हुई थी और इसमें जो है गाजी सलार मसूद को इन्होंने मार दिया था, किल कर दिया था, जान से यहाँ पे इनको मार दिया था गाजी सलार मसूद को। अब राजा सुहेलदेव जो है इनके बारे में मिलता है मीरात ए मसूदी में, एक बायोग्राफी है सलार मसूद की और ये पर्सियन लैंग्वेज में लिखी गई है। एक हिस्टोरिकल अकाउंट है जिससे कि Maharaja Suheldev राजभर के बारे में पता चलता है। मीरात मसूदी जो है बायोग्राफी है सलार मसूद की, जिसे लिखा है किसने, तो अब्दु अब्दुर रहमान चिश्ती ने, जो कि मुग़ल एम्परर जहांगीर के टाइम पीरियड में था, 1605 से 1627 तक जो अब्दुर रहमान चिश्ती था उसने लिखा था। Maharaja Suheldev जो हैं इनको राजभर भी कहा जाता है और एक पॉपुलर कास्ट है जो कि राजभर है, उनकी एक आइकन है ये Maharaja Suheldev राजभर। अब देखते हैं हम चित्तौड़ा लेक के बारे में। चित्तौड़ा लेक कहाँ है और ये किस लिए फेमस है।
चित्तौरा लेक के बारे में देखें तो ये चित्तौरा झील जो है लोकेटेड है बहराइच डिस्ट्रिक्ट में, near village Chittor in Uttar Pradesh. Chittor village के पास में जो है बहराइच डिस्ट्रिक्ट में एक लेक है और यहाँ से एक नदी निकलती है जिसका नाम है तेरी नदी। तेरी नदी जो है वो निकलती है चित्तौरा लेक से, एक स्मॉल रिवर है जो कि इससे निकलती है और ये बहुत सारी माइग्रेटरी बर्ड्स जो हैं उनका होम है ये तेरी नदी और चित्तौरा लेक। एक हिंदू पिलग्रिमेज साइट है, काफ़ी प्रोमिनेंट प्लेस है ये और यहाँ पे कार्तिक पूर्णिमा और वसंत पंचमी के समय जो है मेला लगता है। यहाँ मेला का आयोजन होता है कार्तिक पूर्णिमा और वसंत पंचमी के समय में। यहाँ जो है एक आश्रम है जो कि मुनि अस्तवारका यहाँ पे रहते थे इस आश्रम पे, और यहाँ से एविडेंस मिलता है इपिक फाइट का जो कि बिटवीन हुआ था गाजी सलार मसूद के और राजा सुहेलदेव राजभर के बीच में, जो कि 1033 एडी में हुआ था। यहाँ एक टेंपल कॉम्प्लेक्स का भी एविडेंस मिलता है जिसमें कि स्टैच्यू है राजा सुहेलदेव की और जो है इसमें टेंपल डेडिकेटेड है गॉडेस शिवा, गॉडेस दुर्गा को, जो कि यहाँ पे सिचुएटेड है। तो ये आज के वीडियो में हमने देखा आ, इनके बारे में, Maharaja Suheldev राजभर के बारे में, और अगले वीडियो में हम कुछ नई चीज़ों के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।